बच्चों, सामान्यतः हम शारीरिक परिश्रम और मानसिक परिश्रम को कार्य कहते हैं, पर विज्ञान की दृष्टि से कार्य की परिभाषा कुछ और ही है, जिसके बारे में चर्चा हम पहले वाले पार्ट में भी कर चुके हैं। पर चाहे दृष्टिकोण जो भी हो, पर कार्य हो रहा है, इसका मतलब उसमें ऊर्जा छुपी हुई है, क्योंकि हम जानते हैं कि ऊर्जा की परिभाषा से कार्य करने की क्षमता को हम ऊर्जा कहते हैं। इसका मतलब जहां कार्य हो रहा है वहां पर निश्चित रूप से ऊर्जा होगी ही। बच्चों, हम एक और उदाहरण लेते हैं। यदि हम अपनी हथेलियों को रगड़ते हैं और उसके बाद हम अपने गालों को छूते हैं तो हमें गर्म लगता है। जब हम हथेलियों को रगड़ रहे हैं, इसका मतलब हम वहाँ पे शारीरिक परिश्रम कर रहे हैं, यहाँ पर कार्य हो रहा है। और उसके बाद जब हम अपने गालों को छूते हैं वो गर्म लग रहा है, इसका मतलब वहाँ पर उत्पन्न हो गई है ऊष्मीय ऊर्जा। तो यूँ कह सकते हैं कि ऊर्जा को उत्पन्न करने के लिए कार्य करना पड़ता है। तो इन दोनों में संबंध है, कार्य करने के लिए ऊर्जा की जरूरत है और ऊर्जा उत्पन्न करने के लिए कार्य करना पड़ता है। और इन दोनों में संबंधों के बारे में भी चर्चा हमने पहले वाले पार्ट में की है, पर इस पार्ट में हम ऊर्जा के विभिन्न स्वरूप और उसके स्रोतों के बारे में जानेंगे। एक्चुअली ये जो ऊर्जा शब्द है ये 200 वर्ष पूर्व ब्रिटिश वैज्ञानिक यंग थॉमस के द्वारा आविष्कार किया गया। ऊर्जा शब्द यूनानी वाक्य अंदर कार्य से आया है। अंदर कार्य मतलब एक ऐसा शब्द जिसके अंदर कार्य छुपा हुआ है, और इसीलिए तो जब हम इसकी परिभाषा देते हैं तो यूं कहते हैं कि कार्य करने की क्षमता ऊर्जा कहलाती है, क्योंकि कार्य हो रहा है इसका मतलब उसके अंदर ऊर्जा होगी, या यूं कहे कि ऊर्जा शब्द है तो उसके अंदर कार्य छुपा होगा। वैसे बच्चों, मनुष्य की प्रगति के बारे में आप भी थोड़ा बहुत जानते होंगे कि किस प्रकार मनुष्य आदि मानव से, मतलब जिस स्थिति में पहले था और अब तक की स्थिति, ये जर्नी उसने कैसे तय की। तो आइए इस पर थोड़ा प्रकाश डालते हैं और देखते हैं कि मनुष्य ने इस जर्नी में ऊर्जा के किन-किन स्रोतों को जाना, ऊर्जा के कौन-कौन से स्वरूप को जाना। मनुष्य आदिकाल में गुफाओं में रहता था और इस समय मनुष्य कच्चे कंद मूल और फल फूल खाकर अपना गुजारा करता था। इसका मतलब उस समय मनुष्य को कार्य करने के लिए ऊर्जा इसी कच्चे भोजन से ही प्राप्त होती थी। और ये कच्चा भोजन जब मनुष्य के पेट में जाता तो वहाँ पे रासायनिक क्रिया होती और उसके कारण मनुष्य को ऊर्जा मिलती। इसका मतलब यहाँ पर मनुष्य ने रासायनिक ऊर्जा को खोज लिया था, क्योंकि भोजन पचता है, इसका मतलब उसमें से रासायनिक ऊर्जा उत्पन्न होती है।
इसके बाद मनुष्य ने दो पत्थरों को टकराकर आग जलाना सीखा और उसके बाद तो मनुष्य के जीवन में बहुत परिवर्तन हो गया। आग की खोज के बाद मनुष्य अब भोजन को पकाना सीख गया। जब भोजन पक रहा है, उस समय भी रासायनिक ऊर्जा। और साथ साथ हम देखें तो ये आग का इस्तेमाल जानवरों से बचने के लिए भी करता था। रात के समय जब अंधेरा हो जाता तो इस आग का इस्तेमाल वो प्रकाश के लिए करता, जिससे कि वो अपने आप को जानवरों से सुरक्षित कर सकता। और इसीलिए हम देखें तो आग यानी कि प्रकाश ऊर्जा को खोज लिया। धीरे धीरे मनुष्य का ज्ञान और बढ़ता गया और उसने इस आग का इस्तेमाल मिट्टी के बर्तनों को पकाने के लिए किया। पहले तो मनुष्य सीधे आग में ही भूंज कर कच्चे भोजन को खाता था, चाहे वो कोई जानवर हो, मांस हो या फिर कोई फल फूल हो या कोई कंदमूल हो। लेकिन बाद में उन्होंने मिट्टी के बर्तन को बनाना सीखा और मिट्टी के बर्तनों को आग में पकाकर ही बनाया जाता था। साथ साथ इसने धातु के कई औजार बनाए और औजार बनाने के लिए भी आग का ही उपयोग किया। यानी कि मनुष्य ने अब आग से प्रकाश ऊर्जा और ऊष्मीय ऊर्जा दोनों को प्राप्त कर लिया। धीरे धीरे मनुष्य और प्रगति करता गया और उसने नदी पर नाव चलाना सीख लिया। यानी कि अब नदी या यूँ कहें बहते हुए जल की ऊर्जा का इस्तेमाल करना सीख लिया। मनुष्य धीरे धीरे ऊर्जा के विभिन्न स्रोतों की तलाश करता रहा और इसी तलाश में उसने लकड़ी और कोयले को ईंधन के रूप में उपयोग करना जान लिया। उसने ये जान लिया कि लकड़ी और कोयले की सहायता से आग जलाई जा सकती है और सत्रहवीं शताब्दी में स्टीम इंजन यानी कि भाप इंजन का आविष्कार हुआ। बच्चों, हम जानते हैं कि भाप इंजन में ईंधन को जलाया जाता है और ये ईंधन उस समय लकड़ी या कोयला ही होता था और इस भाप इंजन में पानी होता है एक चैम्बर में, उसको गर्म किया जाता है। जब पानी गर्म होता है तो वो भाप में परिवर्तित हो जाता है और उस भाप की ऊर्जा को ही यांत्रिक ऊर्जा में कन्वर्ट किया जाता है। एक्चुअली स्टीम इंजन एक ऐसा इंजन है जो कि केमिकल ENERGY को यांत्रिक ENERGY में, मैकेनिकल ENERGY में कन्वर्ट करता है। अभी केमिकल ENERGY किसकी होगी? कोयला जल रहा है, मतलब वहाँ पर केमिकल रिएक्शन हो रहा है, तो उस कोयले की केमिकल ENERGY को कन्वर्ट कर रहा है मैकेनिकल ENERGY, क्योंकि भाप इंजन किसी न किसी मशीन के पुर्जों से जुड़ा होता है और उस मशीन के पुर्जों को चलाने का काम करता है। इसलिए हम कहते हैं कि ये केमिकल ENERGY को यांत्रिक ENERGY में कन्वर्ट कर रहा है। बच्चों, भाप इंजन का एक उदाहरण है रेलवे इंजन, यानी कि रेल का इंजन। अभी तो वो हमको देखने को नहीं मिलता क्योंकि अभी जिस ट्रेन की बात हम करते हैं वो इलेक्ट्रिकल इंजन है जो कि बिजली से चलता है, लेकिन पहले ये कोयले वाला इंजन ही होता था और इस इंजन में हम कोयले का इस्तेमाल करते थे ईंधन के रूप में। कोयला डाला जाता था जिससे कि ऊष्मा उत्पन्न होती थी, भाप बनता था और उसी भाप से ही आ, इस ट्रेन के चक्के आगे की ओर बढ़ते थे, यानी कि मैकेनिकल ENERGY में कन्वर्ट होती थी। और इसी भाप इंजन का इस्तेमाल जहाज़ को चलाने के लिए भी किया जाता है, कई कारखानों में मशीनों को भी चलाने के लिए किया जाता है। इसका मतलब धीरे-धीरे मनुष्य के जीवन में रिवोल्यूशनरी चेंज आने लगा इस भाप इंजन के बनते ही। उसके बाद 18वीं शताब्दी में मनुष्य ने तेल के कुएँ खोदना प्रारंभ कर दिया। जब तेल का कुआँ खोदना शुरू हुआ, यानी कि पेट्रोल और डीजल प्राप्त होने लगा, उस कंडीशन में आ, मनुष्य के जीवन में और भी क्रांतिकारी परिवर्तन हो गए और अब यहाँ पर पेट्रोल और डीजल इंजन का निर्माण हुआ। और इन इंजनों का निर्माण होते ही अधिक दक्षता वाली मशीनों का आविष्कार शुरू हो गया। अधिक दक्षता वाली मशीनों को इस्तेमाल करने में शारीरिक परिश्रम कम करना पड़ता था। हम देखते हैं भाप इंजन में लगातार गर्मी में कोयले को डालते जाना है, जिसमें कि बहुत ज़्यादा शारीरिक परिश्रम लगता है। लेकिन डीजल इंजन या फिर पेट्रोल इंजन में शारीरिक परिश्रम की आवश्यकता कम हो जाती है। 1800 में ही मनुष्य ने चुंबक के दो ध्रुवों के बीच तार के पहिए को चलाना भी शुरू कर दिया और जब तार के पहिए को चलाया तो इससे उत्पन्न हुई विद्युत ऊर्जा। और विद्युत ऊर्जा अब जानते हैं आजकल हमारे जीवन की जान है। यदि विद्युत ऊर्जा ना हो, यानी इलेक्ट्रिसिटी ना हो, तो हमारा आधा से ज़्यादा काम उसी कारण ही रुक जाता है, या यूँ कहें कि हम करना ही नहीं चाहते, इलेक्ट्रिसिटी पे टोटली डिपेंड हो गए हैं। जैसे कि यदि हम किसी कमरे में बैठे हैं तो वहाँ हमें लाइट भी चाहिए, हमें पंखा भी चाहिए, और यदि हम और आराम से अपना जीवन व्यतीत करना चाहते हैं तो हम टीवी भी देखते हैं, गाने भी सुनते हैं और जितनी इलेक्ट्रिकल उपकरण हो सके उसका इस्तेमाल करना पसंद करते हैं। और इनके अभाव में ऐसा लगता है कि हमारा जीवन बिल्कुल नीरस हो गया है। इस विद्युत ऊर्जा ने मनुष्य के जीवन को बहुत परिवर्तित कर दिया है। वैसे मनुष्य ऊर्जा के और स्रोतों को तलाशता ही रहता है। मनुष्य आणविक ऊर्जा का प्रयोग करना भी सीख गया। ज्वार भाटे से भी उत्पन्न होने वाली ऊष्मा का इस्तेमाल करता है। पृथ्वी के भीतर छुपी तापीय ऊर्जा का भी इस्तेमाल करना सीख गया। और अब तो मनुष्य नाभिकीय ऊर्जा का भी इस्तेमाल करता है।
और इस प्रकार हम देखें तो मनुष्य धीरे-धीरे ऊर्जा के विभिन्न स्रोतों को और उसके स्वरूपों को भी जानता गया। मनुष्य की इस प्रगति की जर्नी को जानने के बाद बच्चों ये बताइए कि आप कौन-कौन से ऊर्जा के स्वरूप से अवगत हैं, यानी कि आप दिन भर जो काम करते हैं उनमें कौन-कौन सी ऊर्जा छुपी होती है। चलिए स्टार्ट करते हैं कि यदि आप सुबह उठ के नाश्ता कर रहे हैं, नाश्ता कर रहे हैं यानी कि भोजन पच रहा है या, या भोजन बन रहा है, तो उसमें कौन सी ऊर्जा होगी? रासायनिक ऊर्जा। उसके बाद आप तैयार होकर स्कूल जा रहे हैं, पैदल जा रहे हैं या साइकिल से जा रहे हैं, तब बताइए वहाँ कौन सी ऊर्जा होगी? वहाँ होगी यांत्रिक ऊर्जा, क्योंकि आप साइकिल का इस्तेमाल कर रहे हैं तो किसी यंत्र का इस्तेमाल कर रहे हैं, मशीन का इस्तेमाल कर रहे हैं। आप पैदल भी चल रहे हैं तो आप शारीरिक परिश्रम कर रहे हैं, तो वहाँ पर होगी यांत्रिक ऊर्जा। उसके बाद आप अपने क्लासरूम में पहुँच गए, क्लासरूम में पूरा प्रकाश है, लाइट्स ऑन है, वहाँ पे कौन सी ऊर्जा हुई? प्रकाश ऊर्जा। अपने क्लासरूम में टीचर क्या कह रहे हैं वो सुन रहे हैं, अपने दोस्तों से बातें कर रहे हैं, आप सुन पा रहे हैं, इसका मतलब कौन सी ऊर्जा है? ध्वनि ऊर्जा। उसके बाद आप खेलने निकले, आपने खेलते खेलते किसी बॉल को ऊपर उछाल दिया, बॉल ऊपर पहुंच गई, उस बॉल में कौन सी ऊर्जा है? गुरुत्वीय स्थितिज ऊर्जा। बॉल नीचे गति करते हुए आ रही है या बॉल फुटबॉल ग्राउंड में लुढ़क रही है, तो वहाँ पर होगी गतिज ऊर्जा। खेल के आप वापस क्लासरूम में आ रहे हैं, पंखा चालू करके बैठ जा रहे हैं, तो वहाँ पर होगी विद्युत ऊर्जा, क्योंकि आप पंखा चालू कर रहे हैं मतलब आप इलेक्ट्रिसिटी प्रोवाइड कर रहे हैं, वहाँ होगी विद्युत ऊर्जा। अब पंखा घूम रहा है तो वो दे रहा है विंड ENERGY, हवा चल रही है वहाँ पर, उसके कारण आपको हवा का महसूस हो रहा है, तो वहाँ पर होगी विंड ENERGY. और इस प्रकार आप स्कूल जाकर वापस आते हुए भी देखें तो आपको ऊर्जा के बहुत सारे स्वरूप देखने को मिलेंगे। बच्चों, ऊर्जा कई रूपों में पाई जाती है, जिसके कुछ उदाहरण मैंने आपको यहाँ पर दिए, पर बेसिकली देखा जाए तो ऊर्जा के केवल दो ही स्वरूप हैं, या यूँ कहें तो ऊर्जा को केवल दो ही स्वरूपों में बांटा जा सकता है, एक स्थितिज ऊर्जा और दूसरी गतिज ऊर्जा। स्थितिज ऊर्जा वह ऊर्जा है जो किसी वस्तु में उसकी स्थिति के कारण होती है या उसके विन्यास के कारण होती है, या फिर हम यूँ कहें कि जब हम उसको पृथ्वी से किसी एक ऊंचाई पर ले जाते हैं तो उस स्थिति के कारण जो ऊर्जा होती है उसे हम स्पेसिफिकली गुरुत्वीय स्थितिज ऊर्जा के नाम से जानते हैं। और गतिज ऊर्जा वह ऊर्जा होती है जो किसी वस्तु में गति के कारण उत्पन्न होती है। तो यहाँ पर हम कुछ ऊर्जा के रूपों को इन दोनों पार्ट में डिवाइड करने की कोशिश करते हैं। वैसे तो ऊर्जा के बहुत सारे स्वरूप हैं, पर हमने कुछ यहाँ पर लिए हैं ताकि हम समझ सकें कि स्थितिज ऊर्जा में कौन से रूप को रखना है और गतिज ऊर्जा वाले स्वरूप में कौन सी ऊर्जा को रखना है। तो सबसे पहले हम देखते हैं स्थितिज ऊर्जा।
ये ऐसी ऊर्जा है जो किसी भी वस्तु में उसकी स्थिति या उसके विन्यास के कारण होगी। विन्यास मतलब जैसे कि हम एक स्प्रिंग को ऐंठ देते हैं तो उसकी स्थिति ज़मीन से तो नहीं चेंज हुई है, लेकिन उसकी आकृति में परिवर्तन हो गया, या यूँ कहें कि उसके जो आ, वस्तु के जो कण थे, पार्टिकल्स थे, उनमें परिवर्तन हुआ, वस्तु अपनी ही जगह पर है, तो इसको हम कहते हैं विन्यास। तो इसके कारण भी आप देखेंगे कि स्प्रिंग में ऊर्जा आ जाती है, खींचते हैं तो वो सिकुड़ता है, दबाते हैं तो वो फैलता है, मतलब कार्य हो रहा है, कार्य हो रहा है मतलब निश्चित रूप से वहाँ पर ऊर्जा होगी। तो इस प्रकार स्थिति या विन्यास के कारण जो ऊर्जा होती है उसे हम स्थितिज ऊर्जा के नाम से जानते हैं। और इसमें पहले हम देखते हैं रासायनिक ऊर्जा। रासायनिक ऊर्जा किसमें आएगी आप बताइए। रासायनिक ऊर्जा मतलब किसी भी वस्तु के उसके अणु और परमाणु में जो ऊर्जा निहित होगी उसे हम कहेंगे रासायनिक ऊर्जा। मतलब जब वहाँ पर केमिकल चेंजेस होंगे तो हम कहेंगे उसे रासायनिक ऊर्जा। इसका मतलब वहाँ पर केवल परिवर्तन हो रहा है, वो अणुगति नहीं कर रहे हैं। और रासायनिक ऊर्जा हम यूँ कहें तो दो एटम्स के बीच में बंधन के कारण उत्पन्न होती है। अब बताइए इस ऊर्जा की श्रेणी में हम कौन-कौन से उदाहरण ले सकते हैं? उदाहरण के तौर पर कोल, पेट्रोलियम, बायोमास यानी कि जैव भार, ये सारे रासायनिक ऊर्जा के उदाहरण हैं। अब नाभिकीय ऊर्जा। नाभिकीय ऊर्जा नाभिक में उपस्थित कणों के कारण होती है। हम देखते हैं यूरेनियम एक ऐसा पदार्थ है जो कि अनस्टेबल रहता है, मतलब उसके मॉलिक्यूल को पास-पास संग्रहित करके रखने के लिए ऊर्जा की आवश्यकता होती है, या यूँ कहें कि उसके मॉलिक्यूल्स पास-पास रह, रखने के लिए जो कार्य होता है वो उसमें ऊर्जा के रूप में संचित होती है। और ये किया गया कार्य मतलब वो मॉलिक्यूल्स को एक स्थिति में बांध के रख रहा है, तो नाभिकीय ऊर्जा को हम स्थितिज ऊर्जा की कैटेगरी में लेते हैं। और इसका उदाहरण है यूरेनियम पदार्थ का नाभिक। अब नेक्स्ट हम गुरुत्वीय ऊर्जा की बात करते हैं। गुरुत्वीय ऊर्जा हम जानते हैं कि पृथ्वी की अपनी ओर खींचने की एक आकर्षण क्षमता होती है। किसी भी वस्तु को पृथ्वी अपनी ओर आकर्षित करती है। तो जब हम पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण बल के विरुद्ध किसी वस्तु को उठाकर ऊपर ले जाते हैं, इसका मतलब वहाँ पे कार्य हो रहा है गुरुत्वाकर्षण बल के विरुद्ध, और ये कार्य ऊपर मौजूद वस्तु में ऊर्जा के रूप में संचित हो जाता है और इसे हम कहते हैं गुरुत्वीय स्थितिज ऊर्जा। इसीलिए तो इस ऊर्जा के कारण कई काम होते हैं। आप देखे होंगे बच्चों कि जब डैम का निर्माण होता है डैम यानी कि बांध, उसमें जल को रोक दिया जाता है, नदी के पानी को उस बांध की सहायता से रोक दिया जाता है। और जब इस बांध के गेट को खोला जाता है तो ये पानी बहुत ही तीव्र वेग से उस गेट से बाहर निकलता है। तो पानी में वेग कैसे आ जाता है या ये पानी चलने का काम कैसे करता है? क्योंकि ये डैम में संचित है, स्टोर करके रखा गया है, और जब एक हाइट तक पहुंच जाता है पानी, मतलब एक ऊंचाई तक पहुंच जाता है, तो इसमें संचित हो जाती है गुरुत्वीय स्थितिज ऊर्जा। और इसीलिए जब डैम का गेट खोला जाता है तो पानी तीव्र गति से उस गेट से बाहर निकलता है और इसकी सहायता से हम टरबाइन को भी घुमा सकते हैं। हम जानते हैं बच्चों कि विद्युत उत्पन्न करने के लिए टरबाइन का इस्तेमाल किया जाता है और टरबाइन को घुमाना ज़रूरी होता है विद्युत को उत्पन्न करने के लिए। तो घुमाने के कई तरीके हैं, जिनमें से एक ये है कि हम नदी की तीव्र धारा से टरबाइन को घुमा सकते हैं। लेकिन साधारण तौर पर यदि जब नदी गमन करती है तो उसमें इतना वेग नहीं होता कि वो टरबाइन को बहुत स्पीड से घुमा सके, इसलिए बांध का निर्माण किया जाता है और इस बांध में जल को स्टोर करके रखा जाता है एक ऊंचाई तक, और उसके बाद जब ये पानी इस बांध के गेट से बाहर निकलता है तो उसका वेग इतना बढ़ जाता है कि वो टरबाइन को बहुत स्पीड से घुमा सकता है, और जितने अधिक स्पीड से घुमाएगा उतने ही मेगावाट का इलेक्ट्रिकल पावर जनरेट किया जा सकता है। तो बांध में संचित पानी वो भी उदाहरण होगा स्थितिज ऊर्जा का। अब बच्चों हम देखते हैं कि गतिज ऊर्जा के स्वरूप में हम ऊर्जा के किन-किन रूपों को रख सकते हैं। तो पहला हम लेते हैं विकिरण ऊर्जा, यानी कि रेडिएशन ENERGY. विकिरण मतलब सीधा सोर्स से सिंक तक पहुंचना। ऐसी कौन सी ऊर्जा है जो सीधे सोर्स से सिंक तक पहुंच जाती है? उदाहरण में आप सोचिए, मतलब उसको किसी भी माध्यम की जरूरत नहीं पड़ती है, वो सीधे सोर्स से सिंक तक पहुंच जाती है। ऐसी ऊर्जा है प्रकाश ऊर्जा। और यूं कहें तो प्रकाश ऊर्जा यानी कि इलेक्ट्रोमैग्नेटिक तरंगों की ऊर्जा। हम जानते हैं बच्चों कि प्रकाश एक इलेक्ट्रोमैग्नेटिक तरंग है। अब ये सूरज से पृथ्वी तक बिना किसी माध्यम के पहुंच जाता है। सूरज और पृथ्वी के बीच में कोई भी माध्यम नहीं है, वहां पर हवा तक नहीं है। ये जो वायु का आवरण है ये पृथ्वी के कुछ ही दूर तक ही स्थित है, पर उसके बाद तो पूरे ब्रह्मांड में निर्वात है। लेकिन सूरज से आने वाली ऊर्जा जो कि प्रकाश और ऊष्मा के रूप में हमें प्राप्त हो रही है, वो सीधे सूरज से पृथ्वी तक पहुंच जाती है, यानी कि हमको प्राप्त हो जाती है।
और ये विकिरण ऊर्जा कहलाती है क्योंकि इसे गमन करने के लिए किसी भी माध्यम की आवश्यकता नहीं होती। और इस सौर्य स्पेक्ट्रम में दो भाग हैं, एक दृश्य भाग और दूसरा अदृश्य भाग। दृश्य भाग मतलब दृश्य प्रकाश, जो कि सात रंगों से मिलकर बना है, यानी कि उसके कारण ही हम वस्तुओं को देख पाते हैं और यही दृश्य प्रकाश ही हमारी आंखों में दृष्टि संवेदना उत्पन्न करता है और वस्तुएं हमें दिखाई देती हैं। लेकिन अदृश्य प्रकाश भी इसमें है, जैसे कि एक्स किरणें, गामा किरणें, सूक्ष्म तरंगे, रेडियो तरंगे। और ये इलेक्ट्रोमैग्नेटिक तरंग ही हैं जिसकी ऊर्जा का इस्तेमाल हम विभिन्न जगहों पर करते हैं। एक्सरे तो आप अच्छी तरह से जानते हैं बच्चों, जब आप गिर जाते हैं और अंदाज़ा ऐसा होता है कि आपकी हड्डी टूट गई हो या फिर फ्रैक्चर हो गई हो, उस समय आप डॉक्टर के पास जाते हैं तो वो एक्सरे करने को कहते हैं। तो एक्सरे एक विकिरण ही है जो सीधे मशीन से निकल के आपके शरीर को पार करते हुए हड्डियों तक पहुंच जाती है और इस प्रकार आपको अपनी हड्डियों का एक इमेज मिल जाता है जिसे हम एक्सरे के नाम से जानते हैं। वैसे गामा किरणें वो भी इस्तेमाल होती है मेडिकल फील्ड में। आ, कई ऑपरेशन करने के लिए हम गामा तरंगों का इस्तेमाल करते हैं क्योंकि इनकी ऊर्जा बहुत अधिक होती है और इसकी सहायता से ट्यूमर और कैंसर जैसे आ, बीमारी का इलाज किया जाता है। रेडियो तरंगों के बारे में आप जानते हैं, यह संचार में काम आती है, कम्युनिकेशन के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। माइक्रो तरंगे माइक्रोवेव में यूज़ होती हैं, ये भी संचार प्रक्रिया में इस्तेमाल होती हैं। और इस प्रकार विद्युत चुंबकीय तरंग के अदृश्य भाग से बहुत सारी तरंगें ऐसी हैं जिनका इस्तेमाल हम अलग-अलग फील्ड में करते हैं, या यूँ कहें कि इसकी ऊर्जा का उपयोग हम करते हैं। अब नेक्स्ट है तापीय ऊर्जा। बच्चों, जब परमाणु अपने जगह पे कंपन करने लगते हैं तो उसके कारण ही उत्पन्न होती है तापीय ऊर्जा। या यूँ कहें कि जब तापीय ऊर्जा होती है किसी भी वस्तु के पास तो उसके कण अपनी स्थिति में कंपन करने लगते हैं। कंपन कर रहे हैं यानी कि गति कर रहे हैं, और इसीलिए हम इसे गतिज ऊर्जा के श्रेणी में रखते हैं। नेक्स्ट है गति ऊर्जा। गति ऊर्जा मतलब कोई भी वस्तु यदि गति करेगी तो उसे गतिज ऊर्जा की श्रेणी में रखा जाएगा। आप चल रहे हैं, आप गति कर रहे हैं तो भी वो गतिज ऊर्जा की श्रेणी में आएगा। एक बॉल लुढ़क रहा है यानी कि गति कर रहा है तो भी गतिज ऊर्जा की श्रेणी में आएगा। हवा चल रही है यानी कि उस हवा का स्वरूप भी गतिज ऊर्जा की श्रेणी में ही आएगा। जैसे कि हमने सूरज से आने वाली ऊर्जा के बारे में पढ़ा, वो प्रकाश एक वस्तु से चलकर आप तक पहुंच गई, यानी कि सूरज से चलकर पृथ्वी तक पहुंच गई, तो वहां पर भी गति ही हो रही है और इसीलिए इन सबको हम गतिज ऊर्जा की श्रेणी में रखते हैं। अब बताइए ध्वनि ऊर्जा ये कौन सी श्रेणी में आएगा?
ध्वनि यानी कि आवाज़ का एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति तक पहुंचना। जब हम बात करते हैं तो वोकल कॉर्ड से ध्वनि तरंगें उत्पन्न होती हैं और ये माध्यम में मौजूद कणों को कंपन करवाते हैं और ये कंपन जब आपके कानों तक पहुंचते हैं तब आपको उस व्यक्ति की ध्वनि सुनाई देती है। इसका मतलब ध्वनि एक व्यक्ति से चलकर आपके कानों तक पहुंच गई। चलकर पहुंच रही है यानी कि वो गति कर रही है, गमन कर रही है माध्यम में, तो इसे हम गतिज ऊर्जा की श्रेणी में रखते हैं। अब नेक्स्ट है विद्युत ऊर्जा। विद्युत ऊर्जा जो कि आवेशों की गति के कारण प्राप्त होती है। जब इलेक्ट्रॉन्स या आवेश किसी भी वस्तु में गमन करना शुरू करते हैं तो वो विद्युत ऊर्जा का निर्माण करते हैं। आवेश यहाँ पर गति कर रहे हैं, इसका मतलब विद्युत ऊर्जा को भी गतिज ऊर्जा की श्रेणी में रखा जाता है। तो इस प्रकार बच्चों, हम अपने दैनिक जीवन में कई प्रकार की ऊर्जा का अनुभव करते आ रहे हैं। इन ऊर्जाओं से हम अवगत हैं, पर जब इसे क्लासीफाई किया जाएगा तो ब्रॉडली हम केवल दो ही भाग में कैटेगराइज कर सकेंगे, एक स्थितिज ऊर्जा और दूसरी गतिज ऊर्जा। जब आप इनको कैटेगराइज करेंगे तो इसमें ध्यान रखिएगा कि वो ऊर्जा उसके परमाणु में बंधन के कारण है, उसकी स्थिति के कारण है या विन्यास के कारण है। अगर ऐसा हुआ तो वो स्थितिज ऊर्जा की कैटेगरी में रखा जाएगा, और जिसमें वस्तु या फिर कण चल रहे हो, कंपन कर रहे हो, यानी कि गतिशील अवस्था में हो, तो वो गतिज ऊर्जा की श्रेणी में रखा जाएगा।